तो हेलो एवरिवान गाईस यह है श्री सिमेंट के quarter 3 के रिजल्ट तो आगे यहाँ पर देखते हैं कि इस शेर के रिजल्ट से हाँ पर कैसे आए हैं तो शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर इस शेर के total income से तो yearly basis में यहाँ पर जो income है वो around यहाँ पर वैसे तो 4,230.2 करोड़ था जो quarterly basis में 5036.25 करोड यहां पर हो गया है quarterly basis में यहां पर जो share की income है वो यहां पर increase हुई है total expenses yearly basis में जो है 3845.82 करोड था जो quarterly basis में 4069.87 करोड यहां पर हो गया है income increase हुई है लेकिन expenses decrease हुए है total comprehensive income yearly basis में यहां पर जो है 280.15 करोड था जो quarterly basis में 736.90 करोड यहां पर हो गया है बात करते हैं इस share के यहां पर earning per share की तो earning per share yearly basis में 190.26 पैसे था जो quarterly basis में 297.67 पैसे यहां पर हो गया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहां पर जो share के result और returns है काफी जादा बढ़िया देखने को मिले है आज जो share का price है वो 25,000 से 24,648 यहां पर आ गया है लेकिन इस मंतक का maximum target यहां पर 25,000 के around ही रहने वाला है और hold करके रखना चाहे तो आप share को जो है long term के perspective से भी यहां पर hold करके रख सकते हैं